Hello Friends आज मैं जिस एक्टर के बारे में बता रही हूँ जिसे आपने recently the king eternal monarch में देखा है, जिसका नाम do Hwan है। तो चलिए आज उनके बारे में कुछ जानते हैं जो इंटरेस्टिंग है। Do Hwan ने 2011 में ड्रामा की दुनिया में कदम रखा था, वो भी एक मामूली रोल के साथ। अपने एक्टिंग की शुरुआत की थी और धीरे धीरे बिगर रोल तक पहुँचे और बहुत मेहनतों के बाद उन्होंने कुछ पॉपुलैरिटी प्राप्त की। आखिरकार 2017 में ड्रामा सेव मी में स्टैंड आउट परफॉर्मेंस ने लोगों को उनकी तरफ आकर्षित किया, जिससे लोगों ने उन्हें नोटिस करना स्टार्ट किया। 2017 में do Hwan के लिए एक गुड ईयर था। पॉपुलर सेव मी में एक्टिंग करने के बाद do Hwan ने एक और सक्सेसफुल Drama Series किया, मैड डॉग किया। उसी साल thirty first KBC drama award में एक जीनियस फॉर्मर स्कैम आर्टिस्ट के रूप में शानदार एक्टिंग के लिए बेस्ट न्यू एक्टर अवार्ड जीता। इस ड्रामा में उनका रोल पुलिस या डिटेक्टिव का था। यह ड्रामा एक इंश्योरेंस कंपनी में हो रही धोखाधड़ी के मामलों को खुलासा करने के लिए एक टीम बनाई जाती है। इस ड्रामा यूजी ते तारा एंड रियू ह्वान यंग भी है। Do Hwan के पिछले दो हाई हिट ड्रामा के बाद do Hwan ने रोमांटिक मेलोड्रामा में एक्टिंग करना स्टार्ट किया। 2018 में ड्रामा वेल्दी हेयर में एक्टिंग की, जिसमें उनकी भूमिका हाई अचीविंग कॉलेज स्टूडेंट की थी, जो लव पर बिलीव नहीं करता था। हालांकि इस ड्रामा के लिए रिव्यूज़ को मिक्स किया गया था, फिर भी यह ड्रामा देखने लायक है। इस ड्रामा में do Hwan को एक्शन में देखना बहुत ही दिलचस्प था। यदि आप अच्छे दिखने वाले कैरेक्टर के साथ ड्रामा देखना पसंद करते हैं तो आप इस ड्रामा को देख सकते हैं। Do Hwan एक एजेंसी से बिलोंग करता है जिसका स्टार टॉप हॉलीवुड एक्टर है। बे यून जून के नाम से पॉपुलर ड्रामा विंटर सोनाटा में एक्टिंग किया, टॉप हॉलीवुड स्टार बन गए। उन्होंने मैनेजमेंट एजेंसी की ईस्ट की स्थापना की, जिसमें अदर आर्टिस्ट जैसे पीरियड जोमी ड्रामास किंगडम के जू जी हुन और फॉर्मर गर्ल ग्रुप की कारा के मेंबर्स कांग जी यंग के साथ एक साथ हवन किया। Do Hwan ने स्कूल ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के डनकुक यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया। उनके यूनिवर्सिटी के पॉपुलर सेलिब्रिटी स्टूडेंट में जैसे जंग हायुक, हान जी विन, जी चांग वुक, जे पार्क और विंग वांग जैसे सेलिब्रिटीज भी शामिल हैं। Do Hwan ने अपनी फर्स्ट मेजर मूवी रोल के लिए उन्होंने एक खलनायक की एक्टिंग की थी। इस मूवी में do Hwan park Seo जून के को स्टार थे। Do Hwan जो एक रहस्यमय नाइट क्लब का मालिक होता है। इस मूवी में जिस action horror film the divine fury में डार्क बिशप के रूप में जाना जाता है। इस मूवी में पार्क सियो जियोन एक एमएम फाइटर है जो अपने माता पिता को खोने के बाद धर्म से मोह भंग हो गया है, लेकिन बढ़ते उम्र के साथ वह एक कैथोलिक प्रेस्ट के साथ मिलकर राक्षसों का अंत करता है। इस मूवी के बाद दोनों एक्टर आपस में बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे। Do Hwan को उनके फैशनेबल इमेज और यंग जनरेशन के लिए उनकी अपील के कारण गर्ल ग्रुप ब्लैक पिंक के साथ स्प्राइट का प्रचार करने के लिए चुना गया था। उन्होंने एक साथ 30 सेकंड का एक कमर्शियल शूट किया था जो एक बीच पार्टी पर फरमाया गया था। जैसे टिपिकल पेरेंट्स अपने बच्चे को स्टेबल करियर बनाने को कहते हैं, लेकिन do Hwan के पेरेंट्स ने उनके एक्टिंग करियर को बहुत सपोर्ट किया।
जब उनकी मूवी द डिवाइन फ्यूरी की प्रमोट की इंटरव्यू चल रही थी तो do Hwan ने बताया कि उनके बचपन का ड्रीम था कि एक पायलट बनना, लेकिन उनके पेरेंट्स ही थे जिन्होंने उन्हें यूनिवर्सिटी में फिल्म कोर्स करने के लिए इंकरेज किया। मैट डॉग ड्रामा के इंटरव्यू के दौरान do Hwan ने बताया कि वह डेटिंग में मैनर्स को इम्पोर्टेंट देते हैं, क्योंकि वह हर उस लड़की को वैसे ही ट्रीट करेंगे जैसे उन लड़कियों के फादर करते हैं। उन्होंने ये भी कहा, जब भी रिश्ते की बात आती है तो उन्हें पाने के लिए खेलना मुश्किल नहीं है। और उन्होंने यह भी कहा कि जब उन्हें कोई लड़की पसंद आएगी वह सीधा जाके उन्हें कह देंगे तुम मुझे पसंद हो। Do Hwan ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि वह उन लड़कियों को पसंद करते हैं जो अपनी फीलिंग के साथ ऑनेस्ट हैं, जिससे वह आसानी से बात कर सकते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि वह एक लड़की को पसंद करते हैं जिसके साथ वह डेटिंग पर जाना चाहते हैं और एक साथ बहुत चीज़ें करना चाहते हैं। वह किसी व्यक्ति को कितना याद करते हैं यह इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसी तरीके से वह उसे बता सकते हैं कि वह उसे कितना लाइक करते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।